एक्स्प्लोरिंग पॉसिबिल्टीज में आपका स्वागत है अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेर करें और सस्क्राइब भी करें आए वीडियो शुरू करते हैं शुरुवात एक छोटी सी कहानी से करूँगा जो कि शायद आपने सुनी भी हो कि एक बार एक राजा के महल में एक चोर गुसा और सफलता पूर्वख चोरी करके जाही रहा था राजा ने उसे भागते हुए देख लिया राजा ने अपने सैनिकों से कहा रोको मत जाने दो और सैनिक समझे की रोको मत जाने दो तो दोस्तो ये कहानी हमें ये बताती है कि सुने की थोड़ी सी गलती ने चोर को बचा लिया, पकड़े जाने से और वे भागने में सफल हो गया तो दोस्तो सुने का कोशल एक ऐसा कोशल है, जो की बहुत अधरभूत कोशल है एक मनुश्य अपनी शिक्षा में चार महत्वपूर्ण कोशनों पर टिका होता है वो है सुनना या समझना बोलना पढ़ना और लिखना इन में से सुनना और बोलना आपस में सीधे तोर पर जुड़े है सुनिये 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 जी आखिर सुनिये तो सही ध्यान से जुनो पिता बेटों को कहते हैं कि तुम मेरी आखिर कब सुनोगे और ऐसी बहुत सारी बातें हमें जीवन भर सुननी पड़ती है या हम आज तक सुनते आये है और पवित्र बाइबल में एक जगा लिखा है कि अगर तुम्हारे पास कान है तो तुम सुन लो ये क्या कान तो सभी के पास है तो ये किन कानों की बात हो रही है हम स्वाइम विचार कर सकते हैं जब किसी का भी जनम होता है तो वो बोलने से पहले सुनता है हमने शिश्वों को देखा होगा कि वो किस तरह से नई आवाजों के प्रती सजगों उठते हैं, वे कितने ध्यान से सुनते हैं, घंटी की आवाज, गाना या कोई अन्या, अकर्शक आवाज, फिर अधिकतर लोग जिस तरह के भाषाई बातावरण में रहते हैं, उस तरह की भाषा या बोली को सीख जाते हैं ये सब सुनने का ही परिणाम हैं और ये गुण अधिकतर मुनशों में समान रूप से पाया जाता है, क्यूंकि हम सब में ये गुण भाषा की सिखने के रूप में पाया जाता है लेकिन बच्पन में एक उमर के बाद ये सुनने का विशिष्ट गुण कम सा होता नजर आता है, जिसका सीधा आसर हमारे बोलने की क्षमता पर पड़ता है, जो की हमारी एक बहुत विशिष्ट गुण है सुनने की एक उन्नत प्रक्रिया है, जिसके भी पास स्वस्थ कान है, वो हवाजों को तो सुनता ही है, लेकिन सुनने की एक उन्नत प्रक्रिया है, जिसे हम समझना कहते हैं जो की सुनने से एक अदम आगे है, जो भी संदेश वक्ता के दौरा जिया जा रहा होता है, उस संदेश को उसी भाव में ग्रेहन करना सर्वष्रेश्ट सुनना है, बिना किसी मिलावट के, मिलावट का यहां तत पर या सुनने के समय कोई भी बूतकाल या बरतमान के विच या पहले भी इन कोशलों का महतव रहा है, लेकिन क्यूं सुनने को इतना महतव दिया जाता है, यह हम इस चीज से समझ सकते हैं कि बिना सुने हम किसी भी सुचना को ग्रेहन नहीं कर सकते, आपने देखा होगा कि बच्पन से यादी कोई व्यक्ती कम बोलता है, तो हो सकता है कि अधिक संभावना इस बात की है कि वो सुनता भी ना हो, या कम सुनता हो, तो आईये सुनने से होने वाले लाभों के बारे में हम ज़रा विस्तार से जानते हैं, पहला लाभ कि सुनने से अधिक ग्यान की प्राप्ती होती है, तो जी हाँ, अगर हम विशेवस्थी को ध्यान से सुनेंगे, तो वो हमारे दिमाग में ठीक से बैठेगा और हमें अधिक ज्यान की प्राप्ति होगी दूसरा पॉइंट है विशेवस्तु की पूरुन जानकारी ध्यान से सुनने से जो भी विशेवस्तु वक्यता के दौरा कही जा रही है उसको हम पूर्ण रोप से जान सकते हैं कोई भी भूत या विशे के विचार नहीं चले हैं जो की ध्यान से सुनने के कारण हो जाता है तो हमें बरतमान में होने का लाब भी मिल सकता है सुनना ध्यान का एक माद्यम है तो जी हां अगर हमारा ध्यान बरतमान में रहेगा तो ये एक तरह से ध्यान का माध्यम भी हो जाएगा व्यक्तिगत संबंधों में सोमेता रिकतर समय पे देखा जाता है कि रिष्टेदारों में, पती-पत्नी में, भाई-बेहन में, बाप-बेटे में इस परकार की भैस चड़ी रहती है कि तुम मेरी बात नहीं सुनते हो या कम सुनते हो तो अगर हम बातों को ध्यान से सुनेंगे तो हमरे व्यक्तिगत संबंधों में भी मधुरता और सोमेता बनी रहेगी अगला है, सुनने से शब्द कोश में बिद्धी होती है तो जी हाँ, शब्द कोश को बढ़ाने का एक तरीका भी ये भी है कि हम सबसे पहले सुने और सुनकर उसको उचारित करें तो जिसका रूट कोश जो है, जिसकी जड़ जो है वो सुनने में ही विद्धेमान है अगला है, एक अच्छा वक्ता बनने की और एक सुद्रिड कदम जी हाँ, अगर हम अधिक शब्दों को सुनेंगे, बार-बार सुनेंगे एक जो कंटेंट है, उसको बार-बार देखेंगे तो ये हमारा एक अच्छा वक्ता बनने की और अच्छा कदम हो सकता है यह हो जाएगा तो आईए एक नजर देते हैं अध्यात्मिक गरंथों और अध्यात्मिक गुरूं के तरफ जिन्होंने सुनने के बारे में क्या कहा है तो सबसे पहले श्री गुरु नानक देब जी ने श्री गुरु गंत्र साव में सुनने के बारे में बहुत विस्तार से महिमा गाई है जो कि इस प्रकास से है वे कहते हैं कि सुनने से ही सिध्यां प्रापत होती है दैवई शक्तियां प्रापत होती है सुनने से ही संत महास्मा है इससे ही धर्ती और आकाश हैं इससे ही मृत्यू या काल कभी छू नहीं पाता है और सुनने से ही दुख और पाप का नाश होता है सुनने के विशे में और भी बहुत विस्तृत व्याख्या गुरुगरंद साहब में की गई है इसके अतरिक्त महावीर स्वामी ने जो चार घाट कहें है उसमें श्राबक का भी एक घाट है पवित्रवाइबर में मैथ्यू ने कहा है कि जिसके पास कान है वो सुन ले महत्मा बुद्ध ने भी अपने प्रवच्णों में सुनने की महिमा का वरनन बहुत अधिक किया है वे तो सब कुछ भुला कर अपनी सांसों को सुनने को कहते हैं तो उपरुक्त कुछ उध्रनों से ये बात हमें सपश्ठ तोर पर निकल कर आती है कि सुनने का महत्व ना केवल व्यक्तिकत समाजिक वशंसारिक है बलकि इसकी अत्रिक्त इसका महत्व अध्यात्मिक भी है और बहुत जादा है तो दोस्तों आप जानते हैं कि कैसे सुधारे सुनने के कोशल को जाहिर तोर पर सुनने का कोशल एक बहुत महत्पून कोशल है यही से ही कई चीजों की अच्छी नीव शुरू होती है विशेश कर अच्छा वक्ता वनने की तो कैसे सुधारे सुनने के कोशल को जैसे की बाकी चीजों में होता है अभ्यास एक महतपून कुझी है जिन विश्यों में रूची नहीं है उनमें रूची उत्पन करके हम सुनने के कोशल को सुधार सकते हैं अपने आपको शूने माने यह सच में काम करता है, शूने से तातपरे हैं कि हमें हमारे दिमाग के उपर, हमारे मस्तिष्ट के उपर किसी तरह के ग्यान का बोज नहीं होना चाहिए, तो हम अपना पूर्ण ध्यान सुनने की तरफ लगा सकते हैं। किसी भी नए विशे को सुनने से पहले अपने आपको पूर्ण ग्यान के बोज से मुक्त करें। ध्यान को बरतमान पर लगा कर हम सुनने को काफी हद तक सुधार सकते हैं। और छटा है, फूल बोडली लिसनिंग में ग्यान वस उचना के ग्रेहन को सद्याव त्यार रहना। एक विख्यात अंग्रेजी बाक्या है कि वन हू लिसन्स स्टेफ्स फोरवर्ड फोर बैटर लाइफ। कि जो भी व्यक्ति सुनता है, अपने एक अच्छे जीवन के लिए एक अदम और आगे बढ़ा देता है। तो इसमें दिये गए समस्त उधारन यह सपस्ट कर देते हैं कि सुनना मतपूर नहीं नहीं, बहुत अवश्यक और विशिष्ट गुन भी है। तो कि एक समाने व्यक्ति को विशिष्ट बनाने की योग्या रखता है। तो आईए हम अपने सुनने की आदत को मजबूत बनाकर प्रगति की तरफ एक और सुद्रिड पग उठाकर अपने जीवन को सम्रिद बनाने की तरफ अगर सर हो जाएं। धन्यवाद। और अगर आपको ये वीडियो पुसंद आई तो चैनल को सिस्क्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप चाहते हैं कि ये वीडियो आपके इस्तेदार सगे समंदी या भाई बेहन भी देखें तो इसको शेर भी करें धन्यवाद।